नमस्ते भारत साथियों जैसा कि आप पासी जूट का इतिहास जाति चोर भागवन आपने देखा था इसी नाम से तो आपने देखा होगा पिस्ट नंबर तीन से लेके साथ तक और नहीं देखा होगा तो उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा क्योंकि सही में अगर आपको यह जो आज भी जुट बोलते हैं तो यह पढ़ना पड़ेगा उनहीं का जो उनहीं के बारे में लिखा गया है बकाइदे उनका एक जो डाटा है तो उसमें सब कु करें भाग दो जो आगे के रिपोर्ट में बाकी रह गया था उसे मैं बताने का आपको प्रयास कर रहा हूं यह दिखिए फिर पाशी जाती जूट का इदियाज जाती चोर भाग दो अब आप कहेंगी कि वह समाज को कह रहा हूं तो नहीं हां उस समाज के तथा कथित कुछ औराजकतत हैं, जो इस तरह की नाकारातमक राजिती और नाकारातमक सोच पैदा करके पूरे समाज को बद्राम करते हैं, तो पूरे पासी समाज को यह देखना चाहिए, सही में क्या उससे कुछ नेता, उससे कुछ चलाक लोग इस तरह से घलत, किशे और जातिकों लेके इतिहास क्यों लोगे इस तरह से चोरी करते हैं तो सही नहीं है आईए हम देखते हैं जैसा कि हमने आपको बताया था इतनों ग्राफी सब्सक्राइब करते हैं और सेंसस आफ इंडिया देख रहे हैं यह भारत का लोगों 171 जो मैंने पले बताया था और पासी यह सेड्यूल काशिन उत्तर प्रदेश और आप देख रहे हैं आप इस आप दे रिश्टार जनरल इंडिया जिसे आर जी आई कहते हैं आप सभी को प पता है मिनिस्ट्री आप फियर नियू दे लही यानि जो अरचड का विभाग जो आरजियाई होता है आरचड का विभाग सभी आरजियाई देखता है तो यह पूरा उनके द्वारा यहां पर इंडिका डिटेल दिया हुआ है पुड़ा एपकासे हिस्ट्री जैसा मैंने आ याम खुले याम एकदम देवस्टिक दिखा गया इन्होंने जूट बोला था और रिपोर्ट में माना गया है कि नहीं वह गरत है अब आगे अब देखिए आठ और नौ बहुत महत्त पुड़ है बहुत महत्त पुड़ आठ और नौ नंबर में पेज नंबर उसी का आठ है अब देखिए आठ में मैंने इसका हिंदी अनौ बात किया हुआ है ऐसा प्रतित होता है कि संदर्व समू से सर्रेखण या विवाजन समाजी संसिति विचार के अलावा कुछ समाजिक राजनेतिक कारकों द्वारा निर्देशित फिल जाच के दवरान या सामने आया पुछपासी और अविजात वर्ग ने परीधी समू से संबंदित समुदाय के साथ घनिश संबंद बनाने के लिए हाल में ही एक प्रमित्त स्थापित की है ध्याग दिजिए यह इस भावना से प्रेरित है कि ऐसा करने से राजनेतिक रूप से अधिक ब्यभार होंगी और पड़ाम सुरू बिभिन अस्थरों पर अनसूचित जातियों के लिए विकास आत्मत कल्याणकारी उपायों में निर्णे लेने में उनकी आवाज अधिक हो कि पासी समाज में उसमें लगबग अधिकास्ते हैं उनका एक अभिजात वर्ग अधिक यह उनका जो है समुन इस तरह की प्रवित्ति खुद में पैदा की इस ऐसी भावना प्रविए उनकी जो हुई कि ऐसा करने से कैसा जैसे किसी और जातिको अपने साथ जोड़ लेने स इस तरह से यह क्या करेंगे जो अंसूची जन जाती में इनको जो है मेरा अधिक बन हो जाएगा ऐसा इंहों ने इक इस भावना से यह काम किया था इस रिपोड में बताए जा रहा है संभावना नहीं है कि उत्यक्त कदम समय के सांत और गती प्राप्त करता है तो यही संध दर्बित समधाय के साथ घनिष्ट सर्रेखण की प्रक्रिया अस्थापिद कर सकता है अब देखे इतिहास और प्रवासन पासियों के भी छेत्र की जाच के दौरान उन्हों ने गौरव साली अतीत का दावा किया दिखे यहां पर किसी ने किसी ने दावा किया खूद पासियो को ने एक इस्तरह का दावा किया किनका इतिहास और कतीत मतलब बहुत गौरव साली रहा है विकर्व से अपने द्वारा सासित रियास्तों और छेत्रों की बात करते थे खासकर अवद छेत्र में राज-पासिवर्ग ने बिशीर सूप से सासकों से अपने बंस का दावा किय जैसा कि पहले उलेग किया गया है जैसा मैंने आपको उपर बताया उन्होंने कैसे राजवनसी भर राजवनसी अपने वो राजवनसी फिर वापस आगे के आगे के रिपोर्ट में बताया गया है कि इन्हें कार्यात्मक साखा के रूप में इन्होंने कैसे कहां-कहां लिया गया है पासी ने दावा किया कि एक समय में अकेले अबद में उनके 22 मुखिया थे उस समय जब रिपोर्ट इसा पजार की जा रहे थी यह लोगों का दावा था कि 22 मुखिया थे अपने दावे के समर्थन में उन्हों ने कुछ ऐसे लोगों ऐसे नगरों और कस्बों के में बताया जो कुछ पाशी सासकों के नाम पर रखे गए थे इस समंद में उनके द्रिष्टांद के माध्यम से उल्ले किया है अब देखिए यहां पे रिपोर्ट में यहां बताया गया है चाहे यहां पे हो चाहे वो पासी ट्राइब के नाम से हो यानि यह जो इन लोगों द्वारा दावा किया जा रहा है उसी को यहां पे लिखा जा रहा है किसी ने इस पे मोहर नहीं लगाई है किसी लिखक ने कि हां यह इनके थे या रंपरा इनको कह रही है या कोई अन्य दूसरे लोग इनके बारे में बता रहे हों कि यह पाशियों का था यह पासी राजा है ऐसा किसी नहीं कहा है यह जो इन्होंने दावा किया था उसी दावों के यहां पर मतलब रिपोर्ट में बताया गया है बस इतना ही है अब उसी को लेकर आज ये जवरजस्तिया दवा करते हैं कि कहीं लिखा गया है लिखा नहीं गया है देखिए माध्यम से लिख किया है कि लखनव सहर का नाम लाखा राजा के नाम पर रखा गया चाहिए पका है रखा गया है लेकिन वह ये भर राजा थे अब ये उसमें लखना पासी होन था मलीहाबाद का नाम राजा मुल्ला के नाम पर रखा गया है सैतान के बाद सत्रिट जो पर फिर बिज्नऊर का वोलते हैं कि बिजली यह इनका दावा है देखिए पिर जो है नगरमल को इलियेट कुरूप रसेल जैसे कुछ बिद्वानों जारा समर्थित किया गया है कि आगे देखिए क्या कहा जा रहा है फिर आगे इसी प्रकार कुरूप ने क्या कह रहे हैं पूरे आवद में पासियों की परंपरा है ये किसकी परंपरा है पासियों में युए देश के स्वामी थे और उनके राजा खीरी हर्गोई उन्नाओ जिला सांडिला और धावररा मतवली रामकोट में सासन करते थे रामकोट जहां उन्नाओ का पांगरमान कस्वा है अब खड़ा है कहा जाता है कि ये उनके प्रमु किया है रामकोट के पासि राजाओं में से अंतिम राजा जो है संथा ने कनोज के प्रती अपनी निष्टा को त्याग दिया और सरदाजली देने से इनकार कर दिया इस पर राजा जहचंद ने अपने गांजर देश वनफर नाय को आला उदल को दिया और उन्होंने हमला कि रामकोट को नर्स कर दिया इस खंदारों का अकार हिंद रव्यमान छोड़ दिया अब हमें जो मिल रहा है क्रूप लेकिन अब यहां पर क्या कहा जा रहा है अभी आगे यह तो उनका बताया गया जो उन्होंने कहा अब यहां कहा जा रहा है लेकिन क्रूप ने राजा पास नाम के आगे बज़ाए जो एक भर राजा थे तो दो दिखिए एक तिलोक्चन बैस एक तेरहवे सदी के चोड़ावी के एक जो राजा भर राजा तिलोक्चन तो इसमें बड़ा कर्फूजर है तो यह जो भर राजा थे तिलोग चन 218 इसभी के यह लोग कहते हैं रूस परिवार से हम लोग राजसाही वहाँ से फिल लिखने लगे हैं यह वहीं से हम लोग उतरे हैं कौन कहता है राजपासी भर राजा तिलोग चन से लेकिन का यह दावा है इसने रसेल को अनमान लगाने के लिए प्रिद किया अब ध्यान दीजिए महत्तपूर बस अंतिम साथियू कुछ शड़ और इसने बलस constraints है यह जैसा कि न क्रशचाहीं है ग्रज प्रसी कता है कि ईक रसेल का नमान सकतित होता है कि जन जाती का अवचारी रूप से कोई अन्य नाम रहा होगा जैसे इनका कुछ और अन्य नाम रहा होगा और यह भरों की देखें यह भरों की एक प्योसाइक साखा हो सकते हैं यहां पर एक सुजहाव यहां जा रहा है यह भरों की एक वयुशाइक साखा हो सकते हैं यह यह भरों की रहे होगा अइसा माना जा रहा है देखिए इसी रिपोर्ड में इन ही के रिपोर्ड में यह क्या खते हैं कि हम भरों के बाब है आपने देखा होगा आप सभी लोगों ने देखा होगा पासी समाज के भाई अंडे समाज के भाई देश वासी और भर भाई यह सभी आप लोग देखो यह इनका रिपोर्ट है जिसे कोई पढ़ता नहीं है यह लोग कभी से बताते नहीं है अब साथियों अंत में देखें नौ नंबर आप देख रहें पेज नंबर नाइन जो लाश्ट ऐसे तो सव पन्नों की इनका कल्चरोगर रहनसान खानपन उसके बारे में दिया उसे हमें नहीं बताना है सिर्फ आतिहासिक जूट और जो जातियों के नाम पे दावे थे उसी को दिखाना था अब देखी अंत में अंतिम रिपोर्ट बहुत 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 है यहां पे देखी समाप्ति के बाद जब अजुद्या को सूरजवंसी राजपुतों के महाराम के अधिन रखा हम अहतिहासिक अंदकार के एक अंतराल के बाद पाते हैं और नश्ट हो गई सूरजवंसीयों का पूरी तरह से निरवासित कर दिया गया देश के बड़े हिस्से सुदूर पुर आजपासियों का यह किसने कहा है आप आप है कि यहां पर देख पा रहे हैं स्पष्ट क्रानिकला पुन्दाव सर इलियर सहाब का मतहली कि अब दोखिए इसका संपूर सार क्या कहा जा रहा है संपूर सार तीन से लेके जो मैंने पहला भाग दूसरे वाग का साहुप्रोक् से यह प्रतीत होता है या देख उन्हों कुछ छेत्रों में अधिपत्त के अपने दावे को बढ़ा चढ़ा कर पेस किया होगा यह कि आने बढ़ा चड़ा कर पेस किया हुगा एैं बढ़ा चड़ा कर कुछ अन्य राज कूल्ट राजाूं या प्रमुक्तं के साथ इनका जुड़ायव से प्रतीत होता है कि अधीत में पासी कुछ छेत्रों पर सासन किया था देखे यह असपस्त लिखा जा रहा है कुछ छेत्रों पर उसके लिए लोग मानने को सभी लो लेकि ये धीरी धीरी क्या है इनका जूट क्या है ये पूरा और जितनी भी भर राजवरों के सासा के सब को अपना बता देते हैं ुसी लिए इनको भरों के साथ जोड़ा गया था घ्री की अपसाभव यह सबसे बड़ी प्राब्लम है झूट बोलते इतना जूट बोलने लगे। अब सब कुछ हड़ापना चाहते हैं अब देखीये जैसा कही और उलें किया गया है वे मलेसिया से जुड़े हैं हाल तक सेनाओं में परंपराओं को जारी रखते थे अलावा 1857 में अंग्रेजों के खिलाब भारती बिद्रों में एक महतुर हुनका निवाते हैं क्योंकि विए दावा करते हैं उन्होंने आवच की बेगम हजरत महल को अंग्रेजों से बचाया था अब सूचिये अंग्रेज अजिकारी खुद गजेट गय लिख रहे हैं उन्हें मालूम कि इन्होँ ने ऐसा कोई उनके पास रिकोर्ड नहीं कि हजरत महल गों अख़ें कुछ छत्रों में इनका वह राजवरों के जो शासन के दावरान एक साख्या के रूक में या किसी कारें के रोप में अबार्व कोहन करते थे किसी कुछ च्थ्षेत्रों में पास्चिम केये चिद्तरों में यही पुड़ा सार है और इसी को इन्होंने मुद्दा बना कर जूट बोलकर डारेक भर राजवरों से अपना सम्मन जोड़कर आज ये खुद उन्हें अपनी उपजाती बनाते हैं जिनकी बारे में इनका एक अलग इतिहास है जैसा आप सभी को पता है और इनके बारे मे इतना ही इतिहास है जो मैंने आठ पन्ने में बताया है यही आपको सारी जगह मिलेगा पूरा आप पूरा किसी का भी इतिहास उठा के पालिजिए इसकी अलामा कुछ भी नहीं मिलेगा सिर्फ इतना ही दावा है इतना ही इतिहास है इनका इतना ही रामायर कथा है अच्छा लगा हो तो सेर करें नमस्ते जै भारत